Hello students, today in this video we are going to read your lesson 8 and poem number 5 Father to Son. इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं एक इम्पोर्टेंट पोइम आपकी जिसका टाइटल है father to son. ये आपके सिलेबस के Lesson 8 में है और पोइम नंबर 5 है, पांचवी पोइम है। Poem is written by Elizabeth jennings. Elizabeth jennings के द्वारा ये पोइम लिखी गई है। बहुत ही अच्छी पोइम है। आप ध्यानपूर्वक पूरी वीडियो को देखें, एक भी सेकंड आप इसको स्किप न करें, नहीं तो आप बहुत कुछ जानकारी से वंचित रह जाएंगे। इस पोइम को जब हम पढ़ेंगे तो आप इसमें कुछ ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट भी देखेंगे और कुछ यूनिवर्सल अपील भी आप देखेंगे। father to son, इसका जो टाइटल है ये आप समझ सकते हैं, यानी कि एक पिता बेटे को कुछ कहना चाह रहा है, ऐसी कुछ बात है कि जो बेटे के बारे में बता रहा है एक father. Father to son is an autobiographical poem of Elizabeth jennings. Elizabeth jennings की ये एक ऑटोबायोग्राफिकल पोएम है। It describes an exclusively personal experience. However, its appeal is fairly universal. हालांकि ये कविता एक पर्सनल एक्सपीरियंस को बताती है, व्यक्तिगत अनुभव को बताती है, फिर भी इस पोएम में जो बात की गई है, जो इस पोएम की अपील है, वो यूनिवर्सल है, दुनिया में सब पर लागू लगभग होती है। Both the father and the son are poles apart. जैसे कि अधिकतर घरों में ऐसा मैं मान के चलता हूँ कि जब बेटा थोड़ा सा समझदार हो जाता है तो वो बेटे से, बेटे की पिता से ट्यूनिंग जो है कम बैठती है, समझदारी आपस में अंडरस्टैंडिंग कम हो जाती है, क्योंकि ये जनरेशन गैप होता है जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का अंतर होता है, वो अंतर होता है। तो दोनों ही पिता और पुत्र दो दक्षिण और उत्तर ध्रुव की तरह, अपोजिट पोल्स की तरह एक दूसरे के साथ घर में एक ही में रहते हैं। There is a generation gap between the two. They think and live differently. दोनों अलग तरीके से सोचते हैं, अलग तरीके से जीना चाहते हैं। They have become strangers to each other. वे एक दूसरे के लिए उसी घर में अजनबी बन जाते हैं। In spite of an urge for reunion, the separation continues and can't be helped. दोबारा से वो एक होना भी चाहें तो वो काफ़ी प्रयास दोनों तरफ से किया जाए, फिर भी ऐसा होता है कि संभव नहीं हो पाता कि वे एक दूसरे से उस जनरेशन गैप में एक दूसरे को समझने लगे, एक दूसरे को प्यार करने लगे, ऐसा कम होता है एक ही घर में रहते हुए भी। तो ऐसी ही कुछ बातें इस father to son में आप देखेंगे। इसकी हर स्टेंजा आपको एक नई सोच की ओर ले जाएगी। यहाँ पर जो स्टार्टिंग है इस पोएम की, वो दोनों के बीच में, पिता और पुत्र के बीच में कोई समझदारी नहीं है, बीच में उनके कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है। इसको लेकर के, इस मानसिकता से लेकर के फादर अपनी बात कहता है, I do not understand this child, though we have lived together now in the same house for years. I know nothing of him, so try to build up a relationship from how he was when small. यहाँ पर बिल्डअप से मतलब बनाना आप जानते हैं, रिलेशनशिप माने दोनों के बीच में जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, आपसी समझ पिता और पुत्र के बीच में। तो पिता कहता है, हालाँकि हम सालों से एक ही घर में इकट्ठे रहते हुए आए हैं, पर मैं इस बच्चे को नहीं समझ पाता हूँ, अपने इस बच्चे को नहीं समझ पाता हूँ। I do not understand this child though we have lived together now in the same house for years. The father is unhappy as he doesn't understand his own child, though they have lived under the same roof for years. Nothing of him, I know nothing of him. पिता कहता है मैं इसके बारे में, उस पुत्र के बारे में कुछ नहीं जानता हूं। So try to build up a relationship from how he was when small. और मैं उससे एक रिश्ता बनाना चाहता हूं जो हमें उस समय से जोड़ सके जब वो बच्चा मेरा एक छोटा बच्चा था। तो छोटे बचपन में जब बच्चा रहता है तो जब उसमें ज़्यादा समझदारी नहीं आती है, एडोलेसेंस वाली एज में वो नहीं आया है, तब तक पिता और पुत्र का संबंध ठीक-ठीक बना रहता है। जैसे ही बच्चा थोड़ा एडोलेसेंस किशोरावस्था में आता है, संबंध बिगड़ने लगते हैं, आपसी समझ सेट नहीं होती है। इसी बात को कवि इसमें आइडेंटिफाई कर रहा है इस स्टेंजा में। फिर से देखें आप, I do not understand this child though we have lived together now in the same house for years. हालाँकि हम सालों से एक ही घर में इकट्ठे रहते आए हैं, पर मैं इस बच्चे को नमज, नहीं समझ पाता हूँ। I know nothing of him, मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता हूँ, बेटे के बारे में। So try to build up a relationship from how he was when small. तो मैं उससे एक रिश्ता बनाना चाहता हूँ जो हमें उस समय से जोड़ सके जब वो एक छोटा बच्चा था।
पिता दुखी है, वो अपने बच्चों को नहीं समझता। हालाँकि वे सालों से एक ही छत के नीचे साथ साथ रह रहे हैं, लेकिन वो अपने लड़के के बारे में कुछ नहीं जानता। वो उसके साथ एक संबंध बनाना चाहता है। वो उस समय के बारे में सोचता है पिता, जब उसका पुत्र एक छोटा सा बच्चा था। नेक्स्ट स्टेंजा देखें। Yet have I killed the seed I spent or sown it where the land is his and none of mine. We speak like strangers, there is no sign of understanding in the air. This child is built to my design, yet what he loves I cannot share. यहाँ पर कुछ वर्ड आप देखें। सीड की बात की गई है। सीड माने होता है बीज, जो हम पौधे को रोपते हैं तो उसके लिए बीज लगाते हैं, सीड। सीड आई स्पेंट और सोन मतलब है इसका लड़के को जन्म देने के लिए जो बीजारोपण किया जाता है वहाँ उससे मतलब है लड़के को जन्म देना, यानी एक पौधे को जमीन में बीज को लगाना, यानी बेटे को जन्म देने से इसको कंपैरिजन किया गया है। और यहाँ नन ऑफ माइन यानी इस जमीन पर मेरा कोई अधिकार नहीं है। इन द एयर यानी इन हिज एटीट्यूड, उसके दृष्टिकोण में, ठीक है। तो यहाँ कवि क्या कहना चाहता है, पिता ने अपने पुत्र को जन्म दिया, लेकिन ऐसे बच्चे को जन्म देना ऐसी भूमि में, ऐसी जमीन में बीज बोने के समान है जो उसकी अपनी नहीं थी, पिता की अपनी नहीं थी। वो सोचता है दोनों एक दूसरे के प्रति बिल्कुल अजनबी हैं, स्ट्रेंजर्स हैं, दोनों के बीच किसी समझ के विकसित होने का कोई आसार नहीं है। लड़का शकल सूरत में बाप पर गया है, पर उसकी प्लानिंग के अनुसार लड़का बड़ा हुआ है, इसमें संदेह है। और मतलब हुआ है, उसकी प्लानिंग के अनुसार ही अब तक बड़ा हुआ है, पर दुर्भाग्यवश इस समानता के बावजूद वे एक दूसरे के प्यार में हिस्सेदारी नहीं कर सकते। तो कवि कहता है ऐसा लगता है कि मैंने जिस बीज को, सीड को, जिस बीज को जहाँ बिखेरा या उसका प्लांटेशन किया, उसको रोपण किया, वो जमीन उसकी थी, लड़के की थी, मेरी नहीं। Yet have I killed the seed I spent or sown it where the land is his. The land is his. जमीन उसकी थी and none of mine, मेरा कुछ नहीं था। ऐसा कवि फील करता है, ऐसा लगता है कि मैंने जिस बीज को जहाँ बिखेरा, रोपण किया, वो जमीन उसकी थी, मेरी नहीं। We speak like strangers, हम अजनबियों की तरह बात करते हैं। There is no sign of understanding in the air, और हमारी समझदारी, हमारे दृष्टिकोण में कोई समझौते के आसार दिखाई नहीं देते। इन द एयर माने हमारे एटीट्यूड में, दृष्टिकोण में। तो हमारे दृष्टिकोण में कोई अंडरस्टैंडिंग, कोई समझौते के आसार दिखाई नहीं देते। हम एक दूसरे के प्रति अजनबी हैं। This child is built to my design.
ये लड़का शरीर और शक्ल से मेरी डिजाइन, मेरी योजना के अनुसार ही विकसित हुआ है। जैसा मैं दिखता हूं वैसा ये दिखता है, इसकी कद काठी भी मेरी तरह ही है। Yet what he loves I can not share. लेकिन जिन चीजों को वो प्यार करता है मैं उनमें शेयर नहीं कर सकता, क्योंकि लड़के की चॉइस कुछ और है, बाप की कुछ और, तो दोनों की जो चीजें हैं वो एक दूसरे को शेयर नहीं कर सकते, दोनों की अलग-अलग चीजें हैं। फिर से देखें आप, Yet have I killed the seed I spent or sown it where the land is his and none of mine. ऐसा लगता है कि मैंने जिस बीज को, सीड को जहां बिखेरा, रोपण किया, जमीन में लगाया, वो जमीन उसकी थी, लड़के की थी, मेरी थी नहीं। ऐसा लगता है मैंने तो कुछ किया ही नहीं अब तक। We speak like strangers, हम अजनबी की तरह बात करते हैं। There is no sign of understanding in the air. हमारे दृष्टिकोण में कोई अंडरस्टैंडिंग, समझौते के आसार दिखाई नहीं देते, कोई साइन, कोई चिन्ह दिखाई नहीं देता। This child is built to my design. ये लड़का शरीर और शक्ल में, कदकाठी में मेरी योजना, मेरे डिजाइन के अनुसार ही विकसित हुआ है। यट, फिर भी, what he loves I can not share. लेकिन जिन चीजों को वो प्यार करता है मैं उसमें भागीदारी शेयर नहीं कर सकता। Silence surrounds us. Next stanza देखें, शांति चारों तरफ है। साइलेंस माने ऐसी शांति पिता पुत्र के बीच में है, उसी घर के बीच में, एक ही छत के नीचे, कि वे एक दूसरे से बोलचाल नहीं करते, एक दूसरे से बात करना नहीं करते, एक दूसरे के सामने बैठना पसंद नहीं करते। तो साइलेंस, चुप्पी, शांति चारों तरफ है। सराउंड्स अस, हमारे चारों तरफ चुप्पी रहती है। I would have him prodigal, returning to his father's house, the home he knew, rather than see him make and move his world. I would forgive him too, shaping from sorrow a new love. यहाँ प्रोडिगल मतलब होता है फिजूल खर्च वाला। लड़का जो है बड़ा हुआ तो फिजूल खर्च करने लगा, पैसा बहुत खर्च करने लगा ऐसी चीज़ों पर जो उसका पिता पसंद नहीं करता है, और वो अनावश्यक चीज़ों पर पैसा खर्च करता है, इसलिए उसको प्रोडिगल बोला गया है, बच्चे को फिजूल खर्च बोला है उसको। मेक एंड मूव का मतलब होता है बनाए, कोई चीज़ को बनाना और उस पर नियंत्रित करना, कंट्रोल करना। तो पिता कहता है मैं इच्छा करता हूं कि बाहर जाकर अपना संसार बनाने और चलाने की अपेक्षा, मेक एंड मूव यानी संसार को बनाने और संसार को चलाने की अपेक्षा ये बेहतर होगा।
वह फिजूल खर्च लड़का अपने बाप के घर लौट आए, उस घर में लौट आए जिसे वो जानता था। आजकल बच्चे घर में नहीं रहते, अपने घर को अपना नहीं समझते, बाहर की दुनिया को अपना समझते हैं और घर की अपेक्षा ज़्यादा टाइम बाहर गुजारते हैं। हालांकि अपने इंडिया में ऐसा हो रहा है, पर ये कविता जो है एक अंग्रेजी, अंग्रेज ने राइटर English पोइट है, तो वो उन्होंने अपने कल्चर के अनुसार लिखी है, पर ये पोइम जो है वो यूनिवर्सल अपील बताती है। विश्व में ये सभी पिता पुत्र के बीच में जो बातें होती हैं अधिकतर वो बातों को फील करते हुए ये पोएम बनाई गई है। तो ऑटोबायोग्राफिकल के साथ में यहाँ पर यूनिवर्सल अपील भी दिखती है। वो कहता है, I would have him prodigal returning to his father's house, अपने पिता के घर लौट आए वो फिजूल खर्च लड़का। द होम ही न्यू, जिसे कि वो जानता था, उस घर में वो लौट आए। बेहतर होगा अपना संसार या अपनी दुनिया बाहर बनाने की अपेक्षा, rather than see him make and move his world, बाहर अपनी दुनिया, संसार अपना दुनिया बनाने चलाने की अपेक्षा बेहतर होगा वो अपने फादर्स हाउस, अपने घर में वापस आ जाए। फिर कहते हैं, I would forgive him too, मैं उसे क्षमा भी कर दूंगा। I would forgive him too, मैं उसे माफ भी कर दूंगा। Shaping from sorrow a new love, और दुख से दोनों के बीच एक नया प्यार अपनी शक्ल अख्तियार कर ले। हो सकता है, हो सकता है कि वो मैं उसे क्षमा कर दूंगा और उसके बाद में कुछ ऐसा हो जाए कि हमारे बीच में जो दुख है वो दोनों के बीच एक नया प्यार उपज जाए, एक नए प्यार की उत्पत्ति हो जाए, एक नया प्यार शक्ल अख्तियार कर ले, ऐसा कुछ चमत्कार हो जाए। पिता ये सोच रहा है। So what the father says in this stanza, the father gave birth to his son, but giving birth to such a son is like a sowing the seed in the land which was not sown. Both of them are complete strangers to each other. There is no sign of any understanding developing between them. ये बात हम पिछले स्टेंजा में आपको बता चुके हैं। अब यहाँ इस स्टेंजा में वो बात करते हैं, the father wishes that his prodigal son would come back home to his father's house. बाप इच्छा करता है कि उसका फिजूल खर्च पुत्र वापस घर चला आए, अपने, अपने बाप के घर, पिताजी के घर। It is the home he is quite familiar with. पिता कामना करता है कि उसका पुत्र उसके साथ एक ही छत के नीचे रहे, न कि बाहर जाकर अपना संसार बसाए। The father wishes that son would live with him under the same roof rather than make and move to his own world.
He is also ready to forgive him. पिता उसको क्षमा करने को भी तैयार है, ये संभव है। अफसोस, दुखी अवस्था में वो कहता है, it is possible that a new love may grow between them out of the present sorrow. वर्तमान अफसोसजनक दुखी इस अवस्था में दोनों में एक नया प्रेम जन्म ले ले, ऐसा कुछ हो जाए। Next stanza, father and son, we both must live on the same globe at the same land. He speaks, I cannot understand myself. Why anger grows from grief? We each put out an empty hand, longing for something to forgive. Globe माने आप जानते हैं संसार, पृथ्वी, जो गोला होता है वो ग्लोब है, द वर्ल्ड। और ग्रोज माने होता है डेवलप होना, विकसित होना। ग्रीफ यानी डीप सॉरो, जब बड़ा दुख होता है तो उसके लिए ग्रीफ वर्ड आता है। और पुट आउट माने एक्सटेंड करना, फैलाते हैं। लॉन्गिंग माने इच्छा, जो हमारे अंदर प्रबल इच्छाएँ होती हैं, डिजायरिंग होती हैं, स्ट्रांगली डिजायरिंग, वो लॉन्गिंग होती है। तो वो पिता कहता है, फादर एंड सन, बाप और बेटा। अच्छा, पिता को हम बाप कब सब यूज करते हैं? थोड़ा सा ऐसा मुझे लगता है कि जब हमको बेटे पर गुस्सा आता है, ठीक है ना, तो यानी दोनों के बीच में कुछ ऐसा कंट्राडक्शन, कंट्रास्ट, विरोध की बात होती है। हम किसी, अ, पिता पुत्र में झगड़ा हो रहा है तो जनरली हम गुस्से से क्या बोलते हैं, बाप और बेटे का झगड़ा है। पिता और पुत्र कम यूज करते हैं, बाप बेटे का झगड़ा, बाप ऐसा बोलता है, बेटा ऐसा बोलता है। तो ये थोड़ा इसलिए बोलचाल में ऐसा आ रहा है। यहाँ भी उसी तरह की सिचुएशन है। Father and son, we both must live on the same globe and the same land. बाप और बेटा, हम दोनों को इसी संसार में, इसी धरती पर, एक ही जमीन पर रहना है। ही स्पीक्स, वो बोलता है, पुत्र बोलता है, I can not understand myself, परंतु मैं खुद उसे समझ नहीं पाता हूँ, उसकी बात मैं नहीं समझ पाता हूँ, मेरी बात वो नहीं समझ पाता है। He speaks, I can not understand, वो बोलता है पर मैं उसे समझ नहीं पाता हूँ। Why anger grows from grief, क्यों दुख से गुस्सा पैदा होता है, क्यों ग्रीफ से, गहरे दुख से गुस्सा पैदा होता है। जब पिता दुखी होता है तभी वो गुस्सा करता है, तो ऐसा क्यों होता है? We each put out an empty hand, हम एक दूसरे के नजदीक आने के लिए हम एक दूसरे के अपनी, एक दूसरे की ओर अपनी खाली बाहें फैलाते हैं। खाली बाहें यानी कि जिनमें प्रेम नहीं है। कभी-कभी लगता है कि हम गले लगा लें अपने बेटे को, पिता चाहता है, बेटे को भी लगता है कि पिता को गले लगा लें, परंतु दूरियाँ इतनी हो गई हैं कि वो एक दूसरे को गला लगाने, गले लगाने में भी शर्म करते हैं। उन्हें लगता है कि एक दूसरे की हिंदी कर देंगे वो। ऐसा अजीब माहौल हो गया है आजकल। वही इस कविता में बताया गया है।
We each put out an empty hand, longing for something to forgive. हम एक दूसरे के प्रति अपनी खाली बाहें फैलाते हैं और प्रबल इच्छा करते हैं कि कुछ ऐसा हो जिसे हम क्षमा कर सकें, एक दूसरे को हम फॉरगिव कर दें, क्षमा कर दें। So in this stanza, in spite of deep differences in outlook and temperament, they have to exist in the same world. दृष्टिकोण और स्वभाव में गहरे मतभेदों के बावजूद उन्हें एक ही संसार में रहना है, पिता और पुत्र को एक ही छत के नीचे रहना है। They have to exist in the same world. उन्हें उसी ग्रह की भागीदारी करना है, धरती पर ही रहना है। They have to share the same planet, but they have become strangers to each other. परंतु वे एक दूसरे के लिए अजनबी बन चुके हैं। वे एक दूसरे की भावनाओं और भाषा को नहीं समझते। Can't even understand the feelings and language of the other. Father is grieved. पिता को गुस्सा आता है, पिता दुखी है। His grief gives birth to anger. उसका दुख क्रोध को जन्म, उसके दुख ने क्रोध को जन्म दिया है। Both of them are unhappy. दोनों नाखुश हैं। And want to come closer, और नजदीक आना चाहते हैं। But each of them wishes that the other would forgive him. परंतु दोनों ही ये भी इच्छा रखते हैं, नजदीक आना चाहते हैं, लेकिन ये चाहते हैं एक दूसरे से कि एक दूसरे को दूसरा उसको क्षमा कर दे। अपने आप में नहीं सोचते, अपने को न मान करके सोचते हैं एक दूसरे को क्षमा कर दे, तब कुछ ऐसा प्रेम का बीज उपजे। तो ये जो मतभेद है ये बना ही रहता है, ये खत्म नहीं होता है। और आज भी यूनिवर्सल अपील ये हम देखते रहते हैं चारों तरफ पिता पुत्र के बीच में। तो आपने देखा कि हालाँकि ये पोएम में ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट है, कवि ने अपनी बात कही है, अपने पुत्र की बात कही है, परंतु जो इसमें बात कही गई है वो एक यूनिवर्सल अपील भी है, क्योंकि इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, वो यही आता है। तो पोएम आपकी खत्म होती है, समझ में आ गई होगी। चलिए थिंक इट आउट इसका जो सेक्शन है उसमें क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, does the poem talk of an exclusively personal experience और इज इट फेयरली यूनिवर्सल? क्या समझ में आया आपको? क्या क्वेश्चन है ये? क्या इस कविता में केवल व्यक्तिगत अनुभव की बात की है, पर्सनल एक्सपीरियंस की बात की है, और इज इट फेयरली यूनिवर्सल, या फिर पूरी तरीके से दुनिया भर के, दुनिया को सर, सर्व पूरे तरीके से सोच करके बात की गई है, यूनिवर्सल बात की गई है? क्या लगता है आपको?
तो हम आंसर देखते हैं। नो डाउट, इसमें कोई शंका नहीं है। The speaker talks of his personal experience in the poem, कि जो बोलने वाला है, स्पीकर जो है, जो पोइट है, जो फादर है, वो अपने व्यक्तिगत अनुभव को इस कविता में बताता है। But the poem has a fairly universal appeal, परंतु इस कविता में पूरी तरीके से सार्विक तौर से विश्व की बात भी अपील जो है वो हुई है। What happens between the poet and his son, पिता कवि और उसके पुत्र में, पिता और पुत्र के बीच में जो कुछ होता है, happens to most fathers, fathers and sons, वो अक्सर अधिकतर पिताओं और पुत्रों के बीच में होता है। There is a general generation gap, और ये एक सामान्य पीढ़ी का अंतर है, जनरेशन गैप है। सेकंड क्वेश्चन है, how is the father's helplessness brought out in the poem. Helplessness माने बेबसी, मजबूरी। पिता की बेबसी इस कविता में कैसे दर्शाई गई है, कैसे बेबस है पिता? आंसर देखें, फादर इज क्वाइट हेल्पलेस, पिता बेबस है पूरी तरीके से। He is unable to understand his own child, वो खुद के ही बेटे को समझने में असमर्थ है। दो दे लिव टुगेदर, हालाँकि वे एक दूसरे के साथ रहते हैं पर एक दूसरे को समझने में असमर्थ हैं। दे आर लाइक स्ट्रेंजर्स, वे अजनबी हैं, अजनबियों के समान हैं। Father wants his prodigal son to return, पिता चाहता है कि उसका फिजूल खर्च वाला बेटा वापस आ जाए, एंड लिव विद हिम, उसके साथ रहे। But it remains only a wishful thinking, परंतु ये केवल एक इच्छा रह जाती है, एक दिमाग में सोच रह जाती है उसकी इच्छा की। They remain separated as before, और वे हमेशा अलग ही रहते हैं, जैसा कि पहले रहते थे वैसे ही वो रहते हैं। क्वेश्चन थर्ड देखें, identify the phrases and lines that indicate distance between father and son. पिता और पुत्र के बीच में जो दूरी बताने वाले कौन-कौन से फ्रेज, कौन-कौन सी लाइनें इस पोएम में आई हैं, उनको हमको लिखना है, आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है। ऐसी कौन सी लाइनें हैं जो पिता पुत्र, फादर और सन के बीच में डिस्टेंस, दूरी को दर्शाती हैं। The following lines and phrases show the distance between father and son. पिता पुत्र के बीच में निम्न प्रकार की लाइनें हैं जो डिस्टेंस को दिखाती हैं, दूरी को दिखाती हैं। एक तो ये हमने अलग-अलग लाइनें ले ली हैं। I don't understand this child, जब पिता कहता है कि मैं इस बच्चे को समझ नहीं पाता हूँ। दूसरा, I know nothing of him, मैं उसके बारे में कुछ नहीं जानता हूँ। अब ये संभव है कि पिता पुत्र के बारे में कुछ नहीं जाने, पर माहौल तो ऐसा ही हो गया है, पिता को कुछ पता ही नहीं पुत्र क्या कर रहा है। वी स्पीक लाइक स्ट्रेंजर्स, फिर वो ये लाइन आती है कि हम अजनबियों की तरह बात करते हैं।
फिर एक लाइन है, what he loves I can't share, जिन चीज़ों को वो प्यार करता है मैं उनको शेयर नहीं कर सकता। चॉइस अलग अलग है। फिर है साइलेंस सराउंड्स अस, चुप्पी चारों तरफ है, एक दूसरे से बात नहीं करते, एक दूसरे के छत के नीचे रहते हैं, पर चारों तरफ साइलेंस है। पिता पुत्र दोनों यदि घर में है और तीसरा कोई घर में नहीं है तो इससे बड़ी शांति घर में कुछ होगी नहीं, यदि पिता को ज़्यादा बड़बड़ाने की आदत ना हो तो। फिर एक लाइन आती है, he speaks I can't understand, वो बोलता है मैं समझ नहीं सकता हूँ, यानी उसकी बातें मेरी समझ में नहीं आती हैं। इसी तरीके से मेरी बातें होंगी वो उसको समझ में नहीं आती होंगी। फोर्थ क्वेश्चन है, does the poem have a consistent rhyme scheme? क्या कविता में समान रूप से कोई तुकबंदी है, कोई राइम, राइम स्कीम है, तुकबंदी मिलती है इसमें कोई? हाँ है, yes there is a consistent rhyme scheme A B B A B A. यदि आप पोएम को देखेंगे, इसकी छह लाइनों को देखेंगे, चार स्टेंजा हैं, हर एक स्टेंजा में छह लाइनें हैं, तो हर छह लाइन को यदि आप देखेंगे तो जो लास्ट वर्ड होगा उसमें राइम स्कीम मिलती है जो कि A B B A B A इस तरीके से रहती है। तो बच्चों आपको पोइम और Question answer अच्छे समझ में आए होंगे। निश्चित तौर से आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं, हमको कमेंट से पता लगता है आपको वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं। वीडियो जब पसंद आते हैं तो लाइक और शेयर जरूर किया करें। केवल उंगली आप दिन भर चलाते हैं, एक बार हमारे लाइक और शेयर के लिए भी टच कर दिया करो भाई। और केवल आपको चैनल सब्सक्राइब करना है, फ्री है, कुछ नहीं लगना है। चैनल सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत सरल है। लाल कलर से मोबाइल के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखता है, उसको आपको टच करना है। इसको टच करते ही लाल कलर का वाइट कलर में बदल जाएगा, चैनल सब्सक्राइब हो चुका है। बगल में बेल आइकॉन है, घंटी दबाना ना भूलें। तीन ऑप्शन आएंगे, सबसे ऊपर का ऑप्शन है ऑल, इसको आप दबाएंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके पास पहुंच जाएगा। इसी तरह के और भी वीडियो यदि आपको अपनी क्लास रिलेटेड चाहिए तो हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप अपने मोबाइल में देखें हमारे चैनल पर M.P.english classes पर, तो M.P.english classes की जो भी प्लेलिस्ट है सारे क्लासेस की वो बनी हुई है। आप प्लेलिस्ट में जाइए, अपनी पसंद का वीडियो देखिए। चैनल सब्सक्राइब बेल आइकॉन करना न भूलें। जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट है, तो अच्छे से अच्छे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।